अस्सलाम वालेकुम। आज हम Oats में से कुछ ऐसी रेसिपीज़ बनाएंगे जो बहुत कम तेल में बनकर तैयार हो जाएंगी, खाने में बहुत हेल्दी भी होंगी और टेस्टी भी होंगी और साथ ही साथ ये रेसिपीज़ आपको वेट लॉस में भी मदद करेंगी। तो यहाँ पर मैं डिसैनो ब्रांड के Oats यूज़ कर रही हूँ। ये प्रोटीन और फाइबर का बहुत अच्छा सोर्स होते हैं और इन Oats को खाने के बाद आपको फुल फील होता है, जिसकी वजह से आपको भूख कम लगती है। तो अगर आप भी Oats ख़रीदना चाहते हैं तो इनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ जाकर आप इनको बाय कर सकते हैं। तो Oats में से सबसे सिंपल हम रेसिपी बनाएंगे, वो हम बनाएंगे Oats ki kheer, जो कि बहुत हेल्दी भी होती है और बहुत टेस्टी बनती है। तो चलिए देख लेते हैं इसको हमें किस तरह से बनाना है। Oats ki kheer बनाने के लिए हम ले लेंगे 1/2 cup oats. Oats ki kheer बनाने के लिए मैं यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स भी यूज़ कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पर डिसैनो ब्रांड के ही ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि जो डिसैनो के ड्राई फ्रूट्स होते हैं ये बहुत उम्दा क्वालिटी में आते हैं। तो इनका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ जाकर आप इनको बाय कर सकते हैं। साथ में मैं यहाँ पर शक्कर को रिप्लेस करूँगी शहद से, ये भी मैं डिसैनो का ही यूज़ कर रही हूँ और इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो यहाँ पर Oats ki kheer बनाने के लिए एक पैन ले लेंगे और इसमें 1 टीस्पून देसी घी डाल देंगे। और अब हमने 1/2 कप जो Oats लिए हुए हैं वो हम इसमें डाल देंगे और 1.5 से 2 मिनट के लिए Oats को भून लेंगे। हल्की सी इसमें से खुशबू आने लगे, बस तब तक भूनेंगे, इसका कलर नहीं बदलेंगे। तो यहाँ पर हमारे Oats भुन चुके हैं, बहुत अच्छी से खुशबू सी आना शुरू हो गई इनमें। अब हम डाल देंगे इसमें 2 कप दूध। तो कच्चा या पक्का, ठंडा या गर्म, जिस तरह का भी दूध आपके पास अवेलेबल है आप डायरेक्टली इस टाइम इसमें डाल सकते हैं। 500 ml दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं मैंने यहाँ पर। और अब हमें इसको पका लेना है। इसी के साथ मैं इसमें 1 टेबल स्पून बादाम और 1 टेबल स्पून किशमिश डाल रही हूँ। आप इसमें अपने पसंद के ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, जो भी ड्राई फ्रूट्स आपके पास अवेलेबल हैं वो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अब हमें इसको पका लेना है जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाता है। और यहाँ पर मैं 3 से 4 टेबल स्पून शहद ले रही हूँ, या फिर आप शहद को शक्कर से भी रिप्लेस कर सकते हैं। शहद नहीं है तो शक्कर डाल लीजिएगा, लेकिन शहद डालेंगे तो ये हेल्दी बनेगा। तो अभी मैं इसको रख रही हूँ एक साइड में। जब यहाँ पर हमारी गाढ़ा हो जाएगी ये खीर, ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी आ जाएगी, तब हमें गैस की फ्लेम को बंद करना है और उसके बाद हम इसमें शहद डालेंगे। तो मैंने इस पॉइंट पर गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और जो हमने शहद निकाला है वो हम इसमें डाल देते हैं और अच्छी तरह से इसको मिला देंगे। और ये हमारी Oats ki kheer बनकर तैयार है, जो कि बहुत टेस्टी बनती है। इसको आप खाएंगे तो आपको लगेगा आप चावल की खीर खा रहे हैं। इसका टेस्ट बहुत हद तक चावल की खीर से मिलता जुलता है, जबकि ये Oats ki kheer है जो कि बहुत हेल्दी है। अब मैंने इसमें 1/4 टीस्पून छोटी इलायची का पाउडर भी डाल दिया, जो कि इसके टेस्ट को इन्हेंस कर देगा। मिला देंगे इसको और हमारी खीर रेडी है, इसको हम सर्व कर लेंगे। इस खीर को आप ठंडा खाएं या फिर गर्म, दोनों ही तरीके से बहुत अच्छी लगती है। तो आप इस रेसिपी को बनाइए और मुझको अपनी फ़ीडबैक दीजिए आपकी खीर कैसी बनी।
तो ये तो हो गई हमारी ब्रेकफास्ट की रेसिपी। तो चलिए अब देखते हैं हम लंच में Oats से क्या बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप लंच में बना सकते हैं Oats Ki khichdi, जो कि बहुत टेस्टी और बहुत हेल्दी खिचड़ी बनकर तैयार होती है।
एक प्रेशर कुकर में दो टेबल स्पून तेल को गरम कर लेंगे। जब तेल गरम हो जाएगा, इसमें दो चुटकी हींग डाल देंगे। हींग ऑप्शनल है, पसंद है तभी डालिएगा। एक टीस्पून डाल देंगे सफ़ेद ज़ीरा और एक टीस्पून कद्दूकश करी हुई अदरक डाल देंगे।
अब हम इसमें एक छोटी प्याज को फाइन चॉप करके डाल देंगे। तकरीबन वन थर्ड कप प्याज है ये। अब हमें प्याज को सॉफ्ट हो जाने तक फ्राई कर लेना है। बस ये हल्की सी गोल्डन होना शुरू होगी, तब हम इसमें बाकी के Ingredients ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमारी प्याज सॉफ्ट हो जाने तक फ्राई हो गई है। हल्का सा कलर भी बदल चुका है इसका। अब हम इसमें एक मीडियम साइज़ का टमाटर डाल देंगे, एक हरी मिर्च डाल देंगे और वन बाय फोर कप बारीक कटी हुई गाजर डाल देंगे। वन बाय फोर कप हम इसमें डाल देंगे फ्रेंच बीन्स और जो भी सब्ज़ियाँ आप इसमें शामिल करना चाहते हैं आप डाल लीजिएगा। मिला देंगे इसको और अब हम डालेंगे इसमें कुछ पाउडर्ड मसाले। तो हम इसमें डाल देंगे एक टीस्पून नमक या फिर आप टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिएगा और आधा टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर डाल देंगे और वन बाय फोर टीस्पून हल्दी का पाउडर डाल देंगे और इसको मिला देंगे। अब हमें इसमें डालनी है दाल। तो ये आधा कप मैंने मूंग की छिलके उतरी हुई दाल ली थी, जिसको मैंने आधे घंटे पहले भिगो दिया था। आप चाहें तो दाल को भिगोएं या फिर ना भिगोएं, कोई मसला नहीं है। और साथ में हमने जो एक कप oats लिए हुए हैं वो भी हम इसमें डाल देंगे, मिला देंगे इसको। और अब हमें इसमें ऐड करना है पानी। तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तीन कप पानी, क्योंकि इस खिचड़ी को मैं थोड़ा सा पतली साइड पर बनाऊँगी। अगर आप इसको एकदम सॉलिड सा बनाना चाहते हैं, जैसे कि हम नॉर्मल खिचड़ी बनाते हैं, तो फिर आप इसमें दो कप पानी डालिएगा। लेकिन ये खिचड़ी थोड़ी सी पतली अच्छी लगती है, इसलिए मैं इसमें तीन कप पानी डाल रही हूँ और इसको हमें मिला देना है। इस पॉइंट पर नमक टेस्ट कर लीजिएगा, मुझे कम लग रहा है तो मैंने इसमें आधा टीस्पून नमक और डाला है। और अब हमें इसकी लिड लगा देनी है। हाई फ्लेम पर जब इसमें एक प्रेशर आ जाएगा, हमें गैस की फ्लेम को लो कर देना है और लो फ्लेम पर बस इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए पकाएंगे। इसको हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। अगर आपकी दाल भीगी नहीं है तो फिर दो से तीन मिनट और पका लीजिएगा। लो फ्लेम पर मैंने इसको एक मिनट के लिए और पका लिया था और जब इसका प्रेशर खुद से निकल गया तब हमें इसको खोल लेना है। तो ये देखिए हमारी Oats Ki khichdi बनकर तैयार है और बहुत ज़बरदस्त ये खिचड़ी बनी है। बहुत हेल्दी खिचड़ी है, टेस्ट लाजवाब है, सबको बहुत पसंद आएगी। जब आप इसको घर पर बनाएंगे तो सब इसको बहुत शौक़ से खाने वाले हैं। बस थोड़े से हरे धने के पत्ते हमें इसमें डाल देने हैं और इसको सर्व कर लेना है।
तो इस तरह से Oats की एकदम हेल्दी खिचड़ी बनकर तैयार है। तो आइए अब देख लेते हैं हमें डिनर के लिए क्या बनाना है। तो डिनर में हम बनाएंगे Oats Upma, जो कि बहुत हेल्दी बनेगा और बहुत टेस्टी बनेगा। सबसे पहले हम लेंगे 1 cup oats और यहाँ पर oats को हमें हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेना है। तो हम एक पैन को गरम कर लेंगे और इसमें oats डाल देंगे और oats को हल्का सा कलर बदल जाने तक हमें ड्राई रोस्ट कर लेना है। बहुत ज़्यादा इसको नहीं हमें रोस्ट करना है, बस इसका हल्का सा रंग बदल जाए और हल्की सी इसमें खुशबू आने लगे तब तक हम इसको रोस्ट करेंगे। तो ये रोस्ट हो चुके हैं। अब हम रखेंगे इसको एक साइड में और इधर हम एक पैन गरम कर लेंगे और इसमें डालेंगे 2 टेबल स्पून तेल या फिर आप देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें डालेंगे 1 टीस्पून राई और 5-6 करी पत्ते डालेंगे और आधा टीस्पून डालेंगे ज़ीरा और 1 टीस्पून डालेंगे ग्रेट करी हुई अदरक, 2-3 हरी मिर्चें डालेंगे या फिर टेस्ट के हिसाब से डालिएगा, और 10-12 Kaju डालेंगे। अगर Kaju नहीं है तो कोई बात नहीं, स्किप कर दीजिएगा। और इसको हल्का सा क्रैकल कर लेंगे। और अब हम डालेंगे इसमें सब्जियां। तो मैं इसमें डाल रही हूँ वन बाय फोर कप गाजर, वन बाय फोर कप डालेंगे प्याज और वन बाय फोर कप frozen या फिर उबली हुई मटर डालेंगे और मिला देंगे इसको। अब हम डालेंगे इसमें नमक। हाफ टी स्पून मैं नमक डाल रही हूँ, आप टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। वन बाय फोर टी स्पून हल्दी का पाउडर डालेंगे और वन बाय फोर टी स्पून लाल मिर्चों का पाउडर या फिर टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। अब इन सब्जियों को हमें 2 से 3 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। हमें इसको इस तरह से फ्राई करना है कि इन सब्जियों का क्रंच बना रहे, इसलिए हमें इनको कुक नहीं करना है। तो यहाँ पर हमारी सब्जियाँ जो हैं वो 2 से 3 मिनट के लिए फ्राई हो गई हैं। अब हम इसमें 1 कप पानी डाल देंगे और हाई फ्लेम पर पानी में एक उबाल आने का वेट करेंगे। जब पानी में उबाल आ जाएगी हम इसमें रोस्ट करे हुए oats डाल देंगे, मिला देंगे इसको। और अब हमें गैस की फ्लेम को लो कर देना है और यहाँ पर हमें इसको ढक देना है और ढक कर बस 5 मिनट के लिए पकाएंगे। बिल्कुल धीमी आंच पर 5 मिनट के लिए इसको पका लेंगे। तो यहाँ पर लो फ्लेम पर मैंने इसको 5 मिनट के लिए पका लिया है और यहाँ पर हमारा oats का उपमा बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए एकदम खिला खिला उपमा बना है। बहुत ही हेल्दी और बहुत क्विक ब्रेकफास्ट रेसिपी है और सबको पसंद भी बहुत आती है क्योंकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। और आपने देखा इसको हमने बना भी कितनी आसानी से लिया। तो बस अब हमें इस पे थोड़ा सा हरा धनिया गार्निश कर लेना है और बस अब हम इसको कर लेंगे सर्व। तो मैं इसको एक कटोरी में सेट कर लूँगी और इसको इस तरह से हम सर्व करेंगे। इससे ये देखने में प्रेजेंटेबल भी लगता है और ज़्यादातर उपमा इसी तरह से सर्व किया जाता है। तो ये देखिए हमारा उपमा बनकर तैयार है। और अब हम इसको थोड़ा सा गार्निश कर लेंगे। तो थोड़े से Kaju के साथ मैं इसको गार्निश कर रही हूँ, जिससे कि इसका जो लुक है वो और भी ज़्यादा प्रेजेंटेबल लगेगा। ये देखिए।
और ये है हमारे उपमा का फाइनल लुक। आप देख सकते हैं एकदम खिला हुआ उपमा बना है। ये देखिए अंदर से भी आप देख सकते हैं एकदम खिला हुआ उपमा है और टेस्ट इसका लाजवाब है, बहुत अच्छा उपमा बनता है। और आपने देखा बनाने का तरीका तो बहुत ही आसान था। आप भी ट्राई करिए Oats Upma की इस रेसिपी को, एकदम परफेक्ट आपका Oats का उपमा बनकर तैयार होगा।